तुम चिंता मत करो नेल, मैं ये बाधा अभी दूर करता हूँ हे अध्भुद वन व्रक्षों, वन शोभितों, वन अधिपतियों मैं राम दुथ हनुमान आप से निवेदन करता हूँ प्रभु श्री राम के नेत्रित्व में प्रभु के काच को पूर्ण करने के लिए निकली महराज सुगृव की सेना को आगे बढ़ने दीजी हे वन की महान आतमाों, हम माता सीता को लेने निकले हैं विलंब नहीं कर सकते हम अन्यथा प्रभुश्री राम से माता का मिलन कठिन हो जाएगा विनम्रता नहीं ये शक्ति प्रदर्शन से मानेंगे तुम किसकी से ना हो, किसे लाने, किसके कारिय पर निकले हो, उससे हमारा क्या संबंद, राम को सीता मिले या नहीं, हमें क्या हम तो इतना जानते हैं, कि तुम्हें इस से आगे जाने की अनुमती नहीं दी गई है हमें व्रिक्षो सुनलो, नट कर देंगे तुम्हें, और नट कर देंगे इस बन को भी चलो मित्रों माया भी व्रिक्ष प्रतीत होते हैं हमारा सामना मत करो वानरो हम भी करोडों में हैं, अनेकों शाखा हैं हमारी आगे बढ़ें, तो अपनी जड़ों के नीचे गार देंगे तुम सबको नेल, तुम सभी सैनिकों के साथ यहां रहना, मैं इन्हें देखता हूँ ठीक है नुमान प्रभुश्री राम के कारे में बाधा डालने वाले व्रक्षों अंतिम बार कहता हूँ, मार्ग दो हमें, अन्यथा अपने विनाश के लिए तयार हो जाओ वानर, हमसे उल्जेतो सर्वनाश, हमारा नहीं तुमारा होगा सखा प्रभुश्री राम प्रभुश्री राम प्रभुश्री राम रखान शमा, किर्प्या शान्त हो जाएए, मैं वन देवी, मैंने आपका मार्ग शतुरता वश नहीं, प्रभु श्री राम के दर्शन हेतु रोका, नारायन की भक्ती के कारण, उनका नर्व अपदार, प्रभु श्री राम की हाने की सूषना पाकर, निके दर्शन पाने की प शान्त मित्रों, घबराने की कोई आवशक्ता नहीं है एक भक्ति, तूसरे भक्ति से प्रात्ता करती है मुझे श्री राम के दर्शन करवा दीचे, हे राम भक्त हनुमाद हे माता, मुझसे प्रार्थना करने की कोई आवशक्ता नहीं है हे वंदेवी, मैं आपको उनके निकट आवश्य ले जा सकता हूँ प्राव salahली कोई प्रावा तूसरे थे आवशक्ता प्रावशक्ता नहीं है अंदेवेश्य उक्ता नहीं है कर दो बटने कर दोगृ और दो यूदान का फ्टर वागा गुर्याप तोर दो में वागा रहीं। पता लगा लूँगा मैं उस नर और वानर के बारे में क्योंकि लंकेश मुझे पता लग रहा है कि इस समय आप भैभीत हैं मेरा अर्थ यह है कि आपको भै कि कहीं वो नर और वानर मुझे ख्यती न पहुँचा दे है ना भै नहीं शाराण शंका है मुझे कि तुम वहां से वापस लौटो गया नहीं इसलिए मैं तुम्हारे साथ शुक को भेजना चाहता हूँ शुक उसके क्या आवश रखता है महराज अच्छा तुम्हें लगता है कि तुम अकेले ही एकारे पूर्ण कर सकते हो अवश्य महराज क्या कह गया मैं महराज अकेले कर लूँगा? नहीं, नहीं इतना दुश्कर कारिय अकेले करना असंभव है मैं तो मात्रे सुचना ही एकत्रित कर सकता हूँ महराज शुक तो भीतरी भेज जान लेता है मैं तो बस दूसरों के मन के विचार जान पाता हूँ शुक दूसरों के मन पर हावी हो जाता है मैं तो मात्र गटना की सुचना प्राप्त कर सकता हूँ महराज शुक तो सुचना की अनुसार गटना की रचना कर देता है मैं तो बस मैं हूँ शुक तो असाधरन है वो अदभुत है सेवक्षूक का प्रणाम स्विकार करे लंके शूक जिसको सम्मोहित करे विचार उसके नियंतरित करे जागो शारण दुष्ट सुक तुमने पुना मुझे सम्मोहित किया शूक हूं मैं सुक बिलता है इसमें मुझे ही पता है पता है मुझे अपनी सम्मोहन शक्ती महराज के समक्ष दिखाना चाहते थे ना तुम पता है पता है तो तो तुम दोना शूक एक मन की बात जान लेता है और दूसरा किसी के भी मन को अपनी बात मनवा सकता है इतनी हदम में शक्ती है ऐसी विलक्षण प्रतिपा है तुम दोनों की तुम दोनों मिल जा तो लंका का कितना भला हो सकता है जानते हो तुम हम महराज जानते हैं भला कर सकते हैं महराज अवश्य कर सकते हैं मुझे पता है कैसे आप पता करना चाहते हैं न वो नर और वानर उनकी सेना के बारे में और और सम्मोहित कर लेना उस वानर राज सुग्रीव को उस वनवासी का साफ छोड़कर किशकिन्दा लाटने पर बात देख कर देना शुपजिस को सम्मोहित कर ले, विचार उसके नियंत्रित कर ले और अवसर मिलाना महराज, तो ये शुख उस नर और वानर को अपने वश में करेगा और पाएगा अपार सुख प्रणाम लंकेश प्रणाम लंकेश फ्रणाम लंकेश निए अवसर प्रणाच कि अवसर बात प्रणाम दो जो दो कि अो घड़ कि अड़ जो कुंगा झाता है प्रभू, ये वन्देवी हैं जिन्हों ने आपके दर्शन के मुहवश हमारा मार्ग अवरुद किया प्रणाम प्रभू, आपके दर्शन प्राप्प्र है, मेरा तो जीवन धन्य हो गया अब आप मुझे मेरी भूल के लिए प्रान डट भी दे, वो मुझे सहर्श स्विकार है देवी, सौ भाग्ये तो हमारा है, कि आपने हमें दर्शन दिये आप हमें आशीश दे, रावन को पराजित कर मेरी भार्या सीता के साथ लोट सकें हमें आगे बढ़ने का मार्क दीचे, देवी प्रभू, तेरी शुबकामना है आपके साथ आपकी सेना को मेरा आशीज परन्तु, मैं आपको आगे जाने नहीं देसे परन्तु, अब तो प्रभू दर्शन की आपके इच्छा पूर्ण हो गई है, माता परन्तु, हे रामभक, मेरी रिदय को अभी भी दृप्ति नहीं मिली जब मैं आपकी भक्ती भरी नेत्रों से प्रभू के दर्शन करूंगी अभी दृप्ति मिलीगी कृप्या उसमें मेरी साइता करें, शामभक धन्मार मेरे नेत्रों से आप प्रभू के दर्शन करेंगी? ये कैसे संभव है, देवी? प्रभू हे वन देवी माता, आपके ये इच्छा पूर्ण करना मेरे लिए असंभव है माता की ये अच्छा कैसे पूर्ण करें हनुमान हे प्रभू, यदि जो माता समझ रही है, वो सत्य है यदि मेरी भक्ति में इतनी शक्ति है, तो इनके सरल भक्ति जन्य इस इच्छा को पूर्ण करने में मेरी सहायता कीजी क्या मेरी शक्ति जन्य ये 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 ROBundos करने ये ये लग लूट जब या उप हो लूटिए लग शोटो है हुआ है मौई स्रोफो सभू दो भीडियों भीडियों आप लिट सनी आप iluk झाल झेल टाम झेलना बाइ, बाइ, बाइ बाइ आप आप एट राभभाक किशो आपने जो मुझे पिकृता की शब्दों में प्रतीत नहीं कर सकती अप अज़िक्त प्रश्ण रड़े को अपने आलो के जटा से प्रदीपत करने वाले मुझे प्रभू के विराठ रूप से तर्शन करवाने की खृपा किया अपने रामभगत दुमार हे प्रभू सहस्त्र सूर्योत के समान के प्रकाशित आपके दिव्य रूप को देखने की शम्ता नहीं है मुझ में परंतों भक्धनुमान की भक्ती के शक्ती से आपके दिव्य रूप की एक छलग पाकर मैं घरतार्थ होई प्रबाद हे रामभग मैंने कहा था न आपके लिए कुछ असंभव नहीं और ना कभी होगा आपने केवल मेरे इच्छा ही नहीं मेरे जीवन का उद्देश पून कर दिया मैं आपको इत परदान देना चाहती हूँ आपका ये कथन ही मेरे लिए वर्दान है माता कि मेरे लिए कुछ भी असंभव नहीं है अब मेरा अनुरोद स्विकार कर हमें आगे जाने का मार्ग दीजिए मेरे कारी आपका भहुत समय व्यार्थ हो परन्तु अब तक्षन तटकी आपकी यात्रा शीग्र कुण इसलिए इस वन के समाप्थ होने तक आपके मार्ग में कोई अवरोद नहीं आने दूए प्रणाम प्रभू आपके जय खाए आमां की, जय खे, ति dış खे, बठा भूस्क है जै श्री राम प्रभुश्री राम की भगवान की कृपा तभी मिलती है जब भक्ति में सच्चाई और पूर्ण समरपण हो